सन क्या है? सन आपके फोर फादर्स हैं, जो आपके पूर्वज हैं, आपके पिताजी हैं, आपके ग्रैंडफादर हैं, वो सब आप देखते हैं सन से। तो व्यक्ति फैमिली के बारे में रिसर्च करता है। या मान लीजिए टेंथ लॉर्ड टेंथ हाउस में magha nakshatra में सन बैठे हुए हैं, तो आप कह सकते हैं कि पूर्व फैमिली के जो बिजनेस है व्यक्ति वो बिजनेस करेगा। ये इनके अंदर एक ये रहता है खालीपन, भीड़ में भी जो अकेलापन है, इतना कुछ पाने के बाद, क्योंकि वो केतु है, केतु रूल नक्षत्र है, आप कहां जाएंगे उससे बच करके? सब कुछ अचीव करा दिया। क्यों? क्योंकि at the end of the day ये जो खालीपन है, जब आप इसको एनालाइज करना शुरू करते हैं, और ये केतु कराएंगे, magha nakshatra आपको कराएगा, तो फिर आप सोचना शुरू करते हैं कि व्हाट नेक्स्ट, और तब आप स्पिरिचुअलिटी, मोक्ष, इन सब के पीछे जाते हैं। तो आपने गद्दी प्राप्त कर ली, नेम Fame पोजीशन मिल गया, सब कुछ अच्छे से चल रहा है। नमस्कार दोस्तों, welcome to Venus Astro. Venus Astro में आपका स्वागत है। आज नक्षत्र सीरीज में हम टेंथ नक्षत्र माघा की बात करेंगे। इंपॉर्टेंट नक्षत्र है, बाकी नक्षत्र की तरह हर नक्षत्र का नक्षत्र की अपनी एक खूबसूरती है, यूनिकनेस है। अगर आप उसको समझते हैं तो आपको बहुत मजा आएगा जब आप रिजल्ट को ब्लेंड करना शुरू करेंगे। केतु रूल्ड नक्षत्र है ये, और केतु की जब मैं बात करता हूँ तो सेंस ऑफ डिटैचमेंट को याद रखिएगा। फिर मैं केतु के बाकी भी चीज़ों के बारे में बात करूंगा। लियो साइन में ये नक्षत्र फॉल करता है from zero degree to thirteen twenty degree Leo. और यहाँ से जब आप डी नाइन में जाते हैं तो ये एरीज, टॉरस, जेमिनाई और कैंसर साइन में पड़ता है। मैं चारों पदाओं की बात कर रहा हूँ। तमस गुण का है, क्वालिटी काफी उग्र होती है, ऐसे व्यक्ति थोड़ा एग्रेसिव होते हैं। अब एग्रेसिव नेगेटिव हमेशा नहीं होता है, जब तक मैलेफिक इन्फ्लुएंस नहीं हो। एग्रेसिव का मतलब ये भी होता है कि व्यक्ति अपने काम के प्रति बहुत पैशनेट है, एक ड्राइविंग फोर्स होता है उसके पीछे कि अगर किस चीज को करना है तो करना है। और वो आपको पता चलेगा जब मैं लीनिएज वगैरह की बात करूंगा। प्रोटेक्टिव भी होता है, और जब लीनिएज की बात कर रहा हूँ तो वो उसको प्रोटेक्ट करता है, चाहे वो हिस्ट्री हो या उसको नोट डाउन करके रखना। प्रोटेक्ट करना भी ये भी होता है जब आप डिटेल आउट करते हैं कि भाई कौन थे मेरे एंसेस्टर्स एंड ऑल that. Life को फुलेस्ट पे जीता है अनटिल अनलेस केतु वाला जो जो डिटैचमेंट वाला सेंस है वो आ जाए because of the malefic influence. इनकी जो त्रिमूर्ति की बात करेंगे तो ब्रह्मा है, और ब्रह्मा जो है वो क्रिएशन दिखाते हैं, they are good at creating things. उसके बाद मेल रैट जो है वो योनि में आता है, जिससे आप आगे चल के रिप्रोडक्शन वगैरह देख सकते हैं कि ये लोग जो है वो बच्चा पैदा करने में या more than one child, two three child में विश्वास रखते हैं। इनका जो मोटिवेशन है वो अर्था होता है, it's all about creating wealth, materialistic pursuits रहते हैं इनके। अगेन ये लुकिंग डाउन है, जो अधोमुखी कहते हैं, फेसिंग डाउनवर्ड है। डाउनवर्ड uh, जब मैं बोलता हूँ तो रिसर्च की बात करता हूँ, केतु है, रिसर्च की बात है। लीनिएज में भी आप आप जब पूरे एंसेस्टर्स, पूरे लीनिएज के डिटेल निकालते हैं, वो सोचते हैं कि अच्छा मैं मेरे फोर फादर्स क्या थे, वो सारी चीज़ें जब आप जानने की कोशिश करते हैं। नोज, लिप एंड चिन, ये जो एरिया है वो magha nakshatra में आता है। अगेन एलिमेंट वाटरी है, डायरेक्शन इसका वेस्ट डायरेक्शन है और कलर जो है वो आइवरी क्रीम क्रीम कलर का जो होता है, जो टाइल्स वगैरह का जो जनरली आप कलर देखते हैं, मा मी मे मो मे, ये वो सारे जो अक्षर हैं वो आप magha nakshatra के लिए है। जो बच्चे इस नक्षत्र में पैदा हुए हों या आ, हुए हों उनको उनका नाम इससे होना चाहिए और जिनका नाम इससे है उनके ऊपर इस नक्षत्र का असर होता है। जब हम माघा को माघ देखते हैं, माघ का मतलब होता है to be great, to exalt, honour. ये मतलब आप इसको आगे हम मैं इस चर्चा में बताऊंगा कि ये गवर्नमेंट से रिलेटेड है, फोर फादर से रिलेटेड है, चीजों को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने की बात है। केतु है तो फ्लैग की बात है, अपवर्ड है, वो सारी चीजें आप माघा में देख सकते हैं। केतु रूल प्लैनेट है, केतु के आप विंशोत्तरी दशा में केतु की दशा इससे देखते हैं। और जब मैं केतु की बात करता हूं तो केतु एक सेंस ऑफ डिटैचमेंट देते हैं और प्लेजर से आपको डिटैचमेंट देंगे, not necessarily always but most of the time. Sleep आप इससे देख सकते हैं। अब स्लीप अच्छी होगी नहीं होगी मैलेफिक इन्फ्लुएंस पर डिपेंड करता है। डिस्ट्रक्शन, ड्रीम, बहुत बहुत बार लोग अपने पूर्वजों को ड्रीम में देखते हैं। हिडन नॉलेज, वो चीज, साल्वेशन, मैटरनल ग्रैंड मदर को आप देख सकते हैं, पैटर्नल ग्रैंडफादर को देख सकते हैं। रीयूनियन, रीयूनियन जो है ना उसको आप देख सकते हैं। इससे एक, चूंकि केतु को ऊपर का पोर्शन नहीं होता तो अगर डिवोशन में जाए तो एक ब्लाइंड डिवोशन डिवोशन होता है। अगर ये गुरु से कहीं संबंध बनाता हो तो ऐसा व्यक्ति गुरु को ब्लाइंडली फॉलो करता है। ये चीजें। और इसके अलावा जो लस्ट है, अगर मैलेफिक इन्फ्लुएंस है तो बिकॉज मैं योनि की बात मैंने करी थी, वो इंडल्ज हो जाते हैं इस तरह की एक्टिविटी में और फिर उसके बाद बिकॉज ऑफ मैलेफिक इन्फ्लुएंस इनका सेपरेशन भी होता है। तो ये चीजें आप ध्यान में रखेंगे। मैं मोक्ष की जब भी बात करता हूँ तो मोक्ष के लिए मैं केतु को पहले, गुरु गुरु ज्ञान के कारक हैं, जो रास्ता दिखाते हैं, जो ट्वेल्थ के लॉर्ड भी हैं और को लॉर्ड केतु हैं, जिनको मोक्ष चाहिए। दशा अवतार में मत्स्य जो है, लॉर्ड मत्स्य, वो इसको दिखाते हैं, इससे रिलेटेड है magha nakshatra से। इसके जो डियटी हैं वो पितरीज हैं और जो सिंबल है वो थ्रोन का सिंबल है, गद्दी का। सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है कि जब आप केतु की बात करते हैं, डिटैचमेंट की बात करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप थ्रोन की भी बात करते हैं। इसीलिए ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है कि केतु को समझने के लिए कि केतु का प्लेसमेंट किस नक्षत्र में है, क्या सिंबलाइज करना चाहता है, क्या इंडिकेट करना चाहता है। अगर आप उसको नहीं पकड़ेंगे तो सिर्फ एक एस्पेक्ट डिटैचमेंट को पकड़ के रख जाएंगे। चूंकि ये फ्लैग फ्लैग है, फ्लैग को डिनोट करता है, ऊपर लेकर के भी जाता है, थ्रोन है वो गद्दी भी देता है, आपको सरकार से फायदे भी दिलाता है। जो इसकी जो एक मेजर इंपॉर्टेंट स्टोरी है कि जब महाभारत में जब कर्ण का देहांत होता है, जब वो स्वर्गलोक में जाते हैं तो वहां खाने पीने के लिए उनको खाने मतलब खाद्य सामग्री में उनको सोना चांदी मिलता है। देवता से कहते हैं, इंद्रदेव से, कि भाई ऐसा क्यों, मुझे आप नॉर्मल खाद्य पदार्थ, पदार्थ दीजिए। तो कहते हैं भाई तुमने पूरे जीवन सिर्फ यही डोनेट किया है, इवन जब एंसेस्टर्स के टाइम होते हैं, पितरीज का टाइम होता है, उस समय भी आपने यही डोनेट किया है। तो कर्ण कहते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था ना कि मेरे पूर्वज कौन है, तो मैं कैसे क्या डोनेट करता हूं उनके लिए। तो चूंकि कर्ण एक महान आत्मा जिसको मैं कह सकता हूं, हम सब जानते हैं, पुण्य आत्मा, तो उनको पंद्रह दिन का मौका मिलता है कि आप जाइए और जो ये पितृ का जो पंद्रह दिन का समय है जिसको हम लोग पितृपक्ष कहते हैं, उस समय में आप जाइए और फूड डोनेट करके आइए ताकि स्वर्ग में आपको खाने के लिए फूड मिले। तो ये पंद्रह दिन होता है पितृपक्ष का, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपने पितरों को अन्नदान करते हैं, उसमें बहुत सारी विधाएं हैं और उनको याद करते हैं अलग-अलग रिचुअल्स के माध्यम से। यही वो पंद्रह दिन का टाइम है जब आपके पूर्वज, जब रीइंकार्नेशन की बात होती है तो they wait for this period, जब वो इस फैमिली में दोबारा आने की, एंटर करने की कोशिश करते हैं। तो magha nakshatra में अगर कोई जन्मा हुआ बच्चा है या magha nakshatra में जो प्लैनेट है उससे रिलेटेड किसी काम के लिए अगर आपको समस्या आ रही है तो आप पूर्वजों को याद करें। फॉर एग्जाम्पल, मेरे दादाजी नहीं रहे और जब मुझे कोई समस्या होती है, magha nakshatra नाइन्थ हाउस में पड़ता है, नाइन्थ हाउस से रिलेटेड, तो इन जनरल भी मैं उनको याद करता हूं। लेकिन अगर विश मांगने की बात हो कि यार मेरा काम नहीं हो रहा है, आई वांट ब्लेसिंग्स, तो मैं उनकी तरफ देखता हूं और देखने का मतलब है कि I close my eyes and उनको याद करता हूं, उनसे रिक्वेस्ट करता हूं, एक सपोर्ट मांगता हूं। और सपोर्ट किस रूप में मिलता है, क्योंकि हमारी जो सोल की जर्नी है वो पता नहीं कई हजार वर्षों की है, इतना एक्सपीरियंस है, और हम लोग जो है वो इलाज बाहर ढूंढते हैं, चाहे ईश्वर हो या पितृज हो, वो हमें जो पूर्वज हैं हमारे, हमें गाइड करते हैं, माध्यम बनाते हैं किसी चीज को हमारे सक्सेस के लिए, और वो सब कुछ अंदर से ही आता है। तो if you talk to yourself that is also a remedy. मैंने किसी वीडियो में ये डिटेल में बताया भी था। तो ये एक ध्यान में रखिए कि वो पंद्रह दिन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लाइफ का। बहुत लोग शेविंग वगैरह नहीं करते हैं, तो वो चीजें रिचुअल क्या फॉलो करते हैं अलग अलग स्टेट में, अलग अलग सिटीज में अलग हो सकता है, बट उस समय आप अपने पूर्वजों को याद करें। magha nakshatra वाले जो बच्चे या जो लोग हैं वो अपने पूर्वजों के बारे में जानने में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत रिसर्च करेंगे लीनिएज के बारे में कि भाई मेरी फैमिली क्या है। I know uh, हमारे जो एक्स बॉस हैं हमारी कंपनी के, अब नहीं रहे वो इस कंपनी में, सो uh, वो अडॉप्टेड चाइल्ड हैं और uh, उनकी पूरी जीवन जो मतलब अभी तक आप पूरे जीवन को देखेंगे चौवन छप्पन साल हो गया, उनका ये रिसर्च है कि ठीक है माता पिता कौन थे, उनके माता पिता, वो पूरा रिसर्च करने में लगे हुए हैं। That is real Magha Nakshatra people, those are really interested in. और जब आप फैमिली और पूर्वजों की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये व्यक्ति हिस्ट्री में इंटरेस्टेड है।
किस तरह की हिस्ट्री में इंटरेस्टेड है। अब मान लो मार्स है माघा में, तो कहेगा यार आर्मी पुलिस लगा वो पूरा इतिहास पढ़ने, कब से कौन सा वर्ल्ड वॉर हुआ था, क्या हुआ था। मान लीजिए मिलिट्री का पूरा वो हिस्ट्री निकाल के ले आया। मरकरी आ गया आ, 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 magha nakshatra में, या पढ़ने वाले जुपिटर आ गए, तो ऐसे लोग जो हैं वो जो ओल्ड स्क्रिप्चर्स हैं, और खास करके अगर सैटर्न भी आ गए तो ओल्ड स्क्रिप्चर्स वगैरह के बारे में पूरा डिटेल निकाल के ला, आ, निकालने लगते हैं कि भाई इसका आधार कहाँ है, कि कितने हजार वर्षों से ये चला आ रहा है। केतु अगर है तो एस्ट्रोलॉजी में व्यक्ति जब एंटर करेगा तो will do research like anything. वो तंत्रा में भी चला जा सकता है, ब्लैक मैजिक में जा सकता है। अब वो छह नौ का कनेक्शन वो देखेंगे कि ब्लैक मैजिक के लिए क्या क्या कॉम्बिनेशन होता है। बट अगर केतु अगर है magha nakshatra में तो ये आप कह सकते हैं कि एस्ट्रोलॉजी में जाएगा, वो किस विधा में जाएगा, मंत्रा में, तंत्रा में, ब्लैक मैजिक में, वो आप इवेलुएट कर सकते हैं। मान लीजिए सन है, सन क्या है? सन आपके फोर फादर्स हैं, जो आपके पूर्वज हैं, आपके पिताजी हैं, आपके ग्रैंडफादर हैं, वो सब आप देखते हैं सन से। तो व्यक्ति फैमिली के बारे में रिसर्च करता है। या मान लीजिए टेंथ लॉर्ड टेंथ हाउस में magha nakshatra में सन बैठे हुए हैं, तो आप कह सकते हैं कि पूर्व फैमिली के जो बिजनेस है व्यक्ति वो बिजनेस करेगा। अब बिजनेस का मतलब क्या है कि आपने देखा कि वहां मार्स बहुत स्ट्रांग है, केतु है, सन है, ये सब स्ट्रांग है, तो आप कह सकते हैं यार ये तो मिलिट्री में जाएगा। और जब आप पता करेंगे तो पता चलेगा कि उसके पिताजी, उसके दादाजी, वो सब मिलिट्री में ही थे। तो carrying the legacy, that I think this is the best word की कैरिंग द लेगेसी, चाहे वो बिजनेस का हो चाहे वो जॉब का हो, क्योंकि फ्लैग है केतु और अच्छे कंडीशन में हो magha nakshatra में अगर, तो वो फ्लैग मतलब राइजिंग अपवर्ड्स, Authority देना, पावर देना, Fame देना, सन का वो सारा काम होता है, व्यक्ति को मिलता है और बहुत अच्छे से मिलता है। ये magha nakshatra की एक खासियत है। magha nakshatra ये दिखाता है कि पूर्व जन्म में आपने, क्योंकि ये देखो लियो साइन में है, लियो साइन का पहला नक्षत्र है। काल पुरुष चार्ट को जब आप पकड़ोगे तो फिफ्थ हाउस लियो साइन पड़ता है, और जिसको हम लोग बोलते हैं पूर्व पुण्य। Magha Nakshatra is the best example. अगर, और मैं इसमें मैं तीनों नक्षत्र की बात करूंगा, माघा की भी बात करूंगा, पूर्वा की भी बात करूंगा, उत्तरा का पदा उसकी भी बात करूंगा, लेकिन आप देखेंगे कि ओवरऑल ये जो नक्षत्र जो सिमम पड़ते हैं, पूर्व में किए हुए अच्छे कर्मों की वजह से इस जन्म में मिनिमम एफर्ट में मैक्सिमम रिजल्ट मिलता है। और आप कह सकते हैं कि आपके पूर्वजों, आपके पूर्व जन्म के अच्छे कर्म, पूर्वजों बाढ़े पूत पिता के धर्म में खेती उपजे अपना कर्म हम लोग कहते हैं, तो पूर्वजों के अच्छे कर्म की वजह से आपको अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। अब बहुत बार क्या होता है, आपको नेगेटिव रिजल्ट मिल रहा है, आप देखिए magha nakshatra में कौन सा प्लैनेट है और कितना एफ्लिक्शन है, आपको पितृदोष का आइडिया मिल जाएगा।
तो ये आप उस तरीके से भी देख सकते हैं। जरूरी कि काल पुरुष पकड़े देखे magha nakshatra कहाँ पड़ रहा है, कौन सा प्लेनेट है, कितना एफ्लिक्शन है, और आप देखेंगे कि फिफ्थ से पक्का कोई ना कोई कनेक्शन बना रहा है। आपको आइडिया मिल जाएगा कि पूर्वजों ने कुछ ऐसा किया होगा, फाइनेंशियल लॉस हो रहा है तो शायद वो सूद बट्टा का काम करते होंगे, अगर रिलेशनशिप में इश्यूज है तो शायद मल्टीपल रिलेशनशिप में रहे होंगे या चीट किए होंगे। और जब आप पूरी हिस्ट्री निकालेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ऐसा कुछ हुआ था। मैंने कहा कि फीमेल रैट्स जो है, सिब्बल जो है वो रैट्स है, तो rats are really active when it comes to sexual activities. तो मल्टीपल जो चाइल्ड है, मतलब more sorry more than one child की जब मैं बात करता हूँ, मेनी प्रोजनी की जब बात होती है, तो आप magha nakshatra से देख सकते हैं अगर वो प्रोजनी वाले हाउस और प्लैनेट से रिलेटेड हो। अब रैट का अगर सेक्सुअल बिहेवियर देखें तो वो इनकी एक कमजोरी भी हो जाती है। बहुत बार मैलेफिक इन्फ्लुएंस में ऐसा होता है, आदमी ओवर सेक्स्ड जिसको हम लोग बोलते हैं, लाइफ में इन्वॉल्व हो जाता है और जिसकी वजह से इसकी काफी बदनामी होती है। जैसा मैंने कहा था कि ये जो है उग्र है, उग्र नक्षत्र है। उग्र नक्षत्र का मतलब क्या होता है कि एक तो जैसे मैंने कहा कि प्रोटेक्टिव भी है, बहुत पैशनेट है, अगर किसी शत्रु के पीछे पड़ता है तो बिना हराए उसको नहीं मानता है। इसका मतलब क्या है कि ऐसे लोगों के लाइफ में शत्रु शत्रु भी बहुत आते हैं। अब शत्रु आप कैसे देखेंगे, मान लीजिए कि magha nakshatra जिस हाउस मतलब जिस भाव में पड़ रहा है, ए सिक्स भी वहीं पे है, फिर आप देखिए कौन सा प्लेनेट है, उसकी लॉर्डशिप कहाँ से, बता दो कि यार ये ये घर जो रिलेटिव है वो आपके जो है वो दुश्मन है। वेरी इजी टू कैलकुलेट। आप अगर इनिशियल जो सिक्स हाउस का वीडियो है आप देख लीजिए, उससे आपको आइडिया पता चल जाएगा कि कैसे एनिमी आपको पता लगाना है। पावर ऑब्सेस्ड होते हैं, इनको रिकॉग्निशन चाहिए, पावर चाहिए, एक ऑब्सेशन होता है इनको उस चीजों उन चीजों को पाने का। ठीक है, फ्लैग है ऊपर लेके जाएगा, सरकार से इनको बहुत सपोर्ट मिलेगा, बट इनके अंदर एक ऑब्सेशन होता है। मान लीजिए मैलेफिक इन्फ्लुएंस नहीं मिल रहा है, ऑब्सेशन बस ये गलत करते हैं उस पावर को पाने के लिए। और ऐसे लोग कहाँ जा सकते हैं, they are good at politics. ठीक है, गवर्नमेंट जॉब में जाएंगे, जॉब में जाएंगे, प्राइवेट जॉब में जाएंगे, पॉलिटिक्स में ये लोग पक्का आपको मिल जाएंगे माघा वाले। और खास करके सन अगर रिलेशनशिप उसमें बन रहा है तो। जब ये लॉयल्टी पे आते हैं, दे आर रियल लॉयल. अब ऐसा क्यों है, अगर बेनिफिक इन्फ्लुएंस है, मैलेफिक नहीं है, क्योंकि फोर फादर्स की मैं बात कर रहा हूं, पूर्वजों की बात कर रहा हूं, तो जैसे पूर्वजों के प्रति हमारा एक डेडिकेशन होता है, वैसा ही डेडिकेशन आप देख सकते हैं कि अदर रिलेशनशिप में ये दिखाते हैं। तो ये लॉयल भी ऐसा नहीं होता है कि हमेशा जो है ये उग्र होते हैं और बहुत एग्रेसिव होते हैं, नहीं, अगर ये फेवरेबल हो तो ये लेगेसी क्रिएट करते हैं। बहुत अच्छा नक्षत्र है, आप मान के चलो कि पूर्व पुण्य को एक्सेस करके चीजों को आगे बढ़ाने के लिए इंश्योरेंस वगैरह जो है उसमें इनको बहुत फायदा हो जाता है। इनको मान लीजिए कि कोई फैमिली डिस्प्यूट है, magha nakshatra में पड़े हुए प्लैनेट का रिलेशनशिप है और उसकी अंतर्दशा आ गई, पुराना कोई डिस्प्यूट चल रहा है, आप विश्वास कीजिए वो रिजॉल्व हो जाएगा और आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलने लगेगा।
अच्छा, इनको देखेंगे तो इनकी नाक जो होती है वो बड़ी होती है। आ, ये एक इनके पहचानने का तरीका है। घूमने फिरने वाले होते हैं, पहाड़ बहुत पसंद करते हैं आ, ऐसे लोग। मैंने किसी वीडियो में बताया भी था कि magha nakshatra में अगर भृगु बिंदु है जो मेरे है तो आ, मुझे मेरी जो डेस्टिनी है, मैं प्लान जो करता हूँ पहाड़ों पे करता हूँ कि at the end of like last part of my life I want to be there. और और मैं प्लान इसलिए करता हूँ, कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में आता है कि ये सब कुछ है इसलिए मेरे दिमाग में आता है, और वो एक एक ड्राइविंग फोर्स रहता है जो मुझे मुझे उस तरफ लेकर के जा रहा है। ये एक पेशेंस भी देता है चीजों को डील करने में। आ, और ऐसा नहीं कि हमेशा ये नेगेटिव होगा क्योंकि केतु वाला है। अपीयरेंस जो होता है इनका काफी मैग्नेटिक होता है, लोग काफी अट्रैक्ट होते हैं। नॉट नेसेसरली हमेशा फेस से हो, व्यवहार से, उनके बात करने के तरीके से, डिपेंड करता है कौन सा प्लैनेट है वहां पे। वो प्लैनेट अपनी क्वालिटी को एनहेंस करके इनको जो मार्केट प्लेस, when I से मार्केट प्लेस, जो सर्कल जो है सोशल सर्कल में इनको एक मैग्नेटिक अपीयरेंस देता है, नो डाउट अबाउट इट। अगर ये फेवरेबल हो तो ये लोग बहुत ऊंचे पोजीशन पे जाते हैं। ये घर और ऑफिस दोनों को समान रूप से देखते हैं, दोनों को बराबर प्यार करते हैं, दोनों को वर्क लाइफ बैलेंस बना करके चलते हैं। आ, सोने में इन्वेस्टमेंट, जब इन्वेस्टमेंट मान लीजिए माघा जो है, अगर इन्वेस्टमेंट मान लीजिए पांच है और आठ से कनेक्शन बैठा रहा है, इस आदमी को यार शेयर मार्केट में पैसा लगा दो, बोले नहीं यार मैं गोल्ड खरीद लूंगा, मेरा वही बढ़ेगा, या गोल्ड बॉन्ड आता है वो सब मैं खरीद लूंगा, ऑनलाइन ही कर दूंगा, लेकिन गोल्ड में मेरा इन्वेस्टमेंट रहेगा। अगर आप देखेंगे अगर अच्छे कंडीशन में हो तो ऐसे लोग चेन वेन पहनना बहुत पसंद करते हैं। महिलाओं के बहुत ज्यादा उन जिनको गोल्ड ज्वेलरी का जिनको शौक होता है, इनके सेवा में लोग लगे रहते हैं, बहुत पैसा वैसा ये लोग कमाते हैं। इनको प्रेज बहुत पसंद है और मिलता भी है अनटिल अनलेस एफ्लिक्शन हो तो इनको बहुत। यही एक है कि ऐसे लोग जो हैं अगर मैलेफिक इन्फ्लुएंस हो तो अपोजिट सेक्स के प्रति इनका रुझान बहुत ज्यादा होता है, जो लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं एक सेटबैक देता है बदनामी के रूप में। इनके एम्बिशंस बहुत हाई होते हैं। फ्लैग को देखिए, एकदम टिप ऑफ द फ्लैग, वैसे एम्बिशंस होते हैं कि आ, मुझे वो अचीव करना है, और ये करते हैं, उसके लिए बहुत रेगुलर मेहनत करते हैं। They work like anything to achieve that. क्योंकि मैंने कहा था कि इनको नेम और Fame का ऑब्सेशन है, मेहनत करेंगे, नहीं मिलेगा तब वो गलत तरीके पे भी जाएंगे, ऐसा नहीं कि गलत तरीके पे नहीं जाएंगे, लेकिन पहले नहीं जाते। दे स्टार्ट विद पूर्व पुण्य को एक्सेस करके ऊपर जाते हैं, अगर कुछ प्रॉब्लम होती है देन दे बिकम एग्रेसिव। इनके अंदर इतना कुछ करने के बाद एक सेंस ऑफ एम्प्टीनेस रहता है। uh, मैं मार्स इन इलेवेंथ हाउस में ये हमेशा कोट करता हूं कि जानने वाले हजार हैं और चाहने वाला कोई नहीं। ये इनके अंदर एक ये रहता है खालीपन, भीड़ में भी जो अकेलापन है, इतना कुछ पाने के बाद, क्योंकि वो केतु है, केतु रूल नक्षत्र है, आप कहाँ जाएंगे उससे बच करके? सब कुछ अचीव करा दिया। क्यों? क्योंकि at the end of the day ये जो खालीपन है, जब आप इसको एनालाइज करना शुरू करते हैं, और ये केतु कराएंगे, magha nakshatra आपको कराएगा, तो फिर आप सोचना शुरू करते हैं कि व्हाट नेक्स्ट, और तब आप स्पिरिचुअलिटी, मोक्ष, इन सब के पीछे जाते हैं। तो आपने गद्दी प्राप्त कर ली, नेम Fame पोजीशन मिल गया, सब कुछ अच्छे से चल रहा है, लेकिन अंदर का जो खालीपन है वो कहता है कि अच्छा ठीक है, एक गुरु मिल जाते मुझे, और गुरु मिल गए तो चलो अब मैं थोड़ा मंत्रा चैंटिंग कर लेता हूँ, साधना कर लेता हूँ। और धीरे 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 जो आपने वेल्थ एक्यूमुलेट किया है फैमिली के लिए, वो फैमिली के लिए रह जाता है और आप छोड़ करके जो है मोक्ष के रास्ते पे निकल जाते हो। अगर यही मैलेफिक इन्फ्लुएंस है तो एंसेस्टर का जो कर्म है, जो आपके पूर्वजों के जो दुष्कर्म है, उसकी वजह से आप भुगतते हैं, जिसके लिए पितृदोष का जो है आपको निवारण करना होता है। टेंथ हाउस का मैंने बता दिया कि फादर, ग्रैंडफादर का जो बिजनेस है उसको आप कैरी करते हैं। फैमिली के ट्रेडिशन में इनका बहुत इंटरेस्ट होता है, उन सब चीज़ों से रिलेटेड वो पढ़ाई भी करते हैं। पॉलिटिक्स और गवर्नमेंट में ये बहुत अच्छा करते हैं। इनका जो अगर आप स्ट्रेंथ देखोगे तो ये रिलायबल होते हैं, रेस्पेक्टफुल होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, पैशनेट होते हैं, no doubt about it, about it. Praise लेना पसंद है तो देना भी पसंद है, ऑनर भी करते हैं। uh, ऐसा नहीं कि सिर्फ इनको प्रेज चाहिए। काफी इंटेलिजेंट होते हैं ऐसे लोग, काफी इंटेलिजेंट होते हैं, ट्रेडिशन को रेस्पेक्ट करते हैं, चाहे वो खुद का हो या किसी और का, वो रेस्पेक्ट करते हैं बिकॉज उनका बिलीफ सिस्टम है ये। और बड़ा पैशनेट लव लाइफ होता है, ठीक है। केतु है तो मैं कहता हूं पहले मिलाएंगे तब तो अलग करेंगे। तो जब तक आप पैशनेट नहीं होंगे तब तक आप फील कैसे करेंगे कि यार ये sense of detachment, I am crying, I feel like dying and all that. वो पैशन चाहिए वो सेटबैक के लिए, जिसके बाद आपको लगे कि ये तो सांसारिक है, व्हाट नेक्स्ट। तो केतु उस लेवल पे लेकर के जाते हैं, वो पैशन लेकर के आते हैं, आपको देते हैं। तो उन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। पॉजिटिव साइड में अगर नेगेटिव साइड में देखेंगे तो जो व्यक्ति नाम शोहरत के पीछे जाता है उसके अंदर जेलसी बहुत होती है, वो दूसरे को देख करके जलता है, और मिल जाने के बाद एक ईगो आ जाता है। अगर थोड़ा भी मैलेफिक इन्फ्लुएंस है वो ईगो दे दे, वो ईगो ऐसा देगा कि मैंने सब कुछ खुद किया है। जैसा मैंने कहा कि पूर्व पुण्य से एक्सेस हो रहा है, उसके अच्छे कर्म, पूर्व जन्म के अच्छे कर्म, पूर्वजों के अच्छे कर्म की वजह से इजीली अचीव हो गया, लेकिन वह व्यक्ति सोच रहा है ये तो मेरा किया हुआ है, और जब मैं आ गया, ईगो आ गया, तो वो एक नेगेटिव साइड इसका दिखा रहा है आपको। शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं ये लोग, इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं होंगे। बहुत अटैच्ड होते हैं मटेरियलिस्टिक जिसको बोलते हैं वर्ल्ड से, प्रॉस्पेरिटी से, सोशल स्टेटस से। That is negative because you are too attached, so one day you have to cry for that.
अगर आप करियर की बात करेंगे कि मतलब अगर हम लोग बात करें कि करियर क्या हो सकता है, अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हो सकते हैं, मैनेजर हो सकते हैं, किसी कंपनी के चेयरमैन हो सकते हैं, अच्छे ब्यूरोक्रेट हो सकते हैं, ये लोग मान के चलिए अच्छे जज हो सकते हैं, एस्ट्रोलॉजर, अकल्टिस्ट, मजिशियंस, इंजीनियरिंग में लोग अच्छा कर सकते हैं, बहुत अच्छे एक्सपर्ट इंजीनियर्स हो सकते हैं, क्योंकि केतु है, डेटा साइंस है, डिगिंग डीप है, एनालिसिस है, उन सब चीजों में ये लोग बहुत अच्छा। और जब हम बात करते हैं पूर्वजों की, जब हम लीनिएज की बात करते हैं, जो एंटिक आइटम होता है, जो उसका बिजनेस करते हैं वो लोग देखिएगा, या जो उसके ऊपर मान लीजिए यूट्यूब पे कोई इस तरह का कार्यक्रम करता हो जिसका चैनल जो इस चीज से रिलेटेड है, देखिएगा कहीं ना कहीं माघा का कनेक्शन जो उसके कर्मा हाउस से है, इसलिए वो एंटिक चीजों के ऊपर वीडियोस बना करके, ठीक है, वीडियोस बनाने के लिए राहु चाहिए, मैंने बार बार कहा है कि राहु और मरकरी चाहिए और साथ में सन चाहिए ताकि सेल्फ ऑब्सेस्ड हो जाए, मतलब अपना चेहरा खुद ही देखते रहें, जैसे हम लोग कर रहे हैं, देख रहे हैं खुद को, तो सन ही तो है, खुद को देख करके बोल रहे हैं और तो कोई सामने है नहीं, मान के चलते हैं कि व्यक्ति सामने बैठा हुआ है। तो ये चीजें आप कर्म से रिलेटेड देख सकते हैं। पुराने कॉइन्स वगैरह जो इकट्ठा करने वाले लोग हैं, जो लाइब्रेरियन होते हैं, जो पुरानी किताबों को सहेज करके रखते हैं, या रोड साइड में आप देखिए जो लोग पुरानी किताबें सेकंड हैंड बुक वो बहुत अच्छे से सजा के पूरी सीरीज में आप उनके पास मिल जाएगा, बोले आप नई किताब खरीदने जाए मिले चाहे ना मिले, वो सारे लोग कहीं ना कहीं टेंथ हाउस का, टेंथ हाउस magha nakshatra, कोई आपको कॉम्बिनेशन वहां पे मिल जाएगा। अगर मैं प्लैनेट वाइज चलूं तो जैसे सन अगर आ गए तो मैं बार बार कहता हूं पॉजिटिव साइड है कि आपको सपोर्ट मिल जाएगा गवर्नमेंट से, आप राइज करेंगे। निगेटिव साइड साइड जो है आप एरोगेंट हो जाएंगे। पॉजिटिव साइड क्या है, अगर कुछ खो गया तो गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी, पुलिस सपोर्ट करेगी, आपको वो मिल जाएगा, लेकिन आपको फेवर, रॉयल फेवर वगैरह मिल जाएगा, लेकिन आपके अंदर एक ईगो जो हमेशा आपके साथ चलेगा और वही आपके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर सैटर्न कहीं से भी एस्पेक्ट कर रहे हो, बिलीव मी आपके ईगो को एक ना एक दिन वो तोड़ेंगे, बिकॉज सैटर्न डजंट लाइक कि सातवें घर में वो एग्जॉल्ट हो रहे हैं और पहले में सामने जो है वो सन जो है वो एग्जॉल्ट हो रहे हैं, तो बोलेंगे नहीं नहीं sorry, you have to come down. तो सैटर्न का वो अपना एक नेचर है। अगर मैं मून को magha nakshatra में हम लोग देखते हैं तो इनके बहुत शत्रु होंगे, ये व्यक्ति एरोगेंट भी होगा, नई इनिशिएटिव लेगा नो डाउट, बट फेल करेगा, इसे थोड़ा बचने की जरूरत है इसमें। मार्स अगर आ जाए तो ईगोइस्टिक हो जाएगा, एरोगेंट हो जाएगा, लड़ाई झगड़ा करने लगेगा। कंफर्ट तो मिलेगा नो डाउट अबाउट इट, क्योंकि गवर्नमेंट पुलिस वगैरह से सपोर्ट भी मिलेगा, हैप्पीनेस भी इसको मिलेगी, करे जाएगा, बिकॉज जब फ्लैग अगर लेके, झंडा लेके वॉरियर ही तो चलता है आगे घोड़ा पे, तो आप ऐसे समझे। लेकिन बट अगर आप जीतते जाते हैं तो एरोगेंसी आपके अंदर आती है, ईगो अंदर आपके अंदर आता है, लेकिन आप जीतते भी जाते हैं तो सक्सेस मिलता है, no doubt about it. Mercury आ जाए तो भाई बोलने वाला प्लैनेट है, केतु के साथ आ गया, केतु के नक्षत्र में आ गया, प्राउड फील करेगा व्यक्ति, प्राउड ही होगा, बोलेगा ज्यादा, काम कम करेगा, क्योंकि सब कुछ इजीली मिल रहा है ना पूरे पूरे। अगर अच्छे कंडीशन में है तो, बुरे कंडीशन में है तो बोलेगा तो बेकार ही बोलेगा, लेकिन बातें ज्यादा बनाएगा और काम कम करेगा। देखिएगा जो आसपास magha nakshatra वाले हैं, मरकरी अगर उसमें है magha nakshatra में, तो देखिएगा कि अगर वो व्यक्ति बोले जा रहा है, पांच आइडियाज देगा, बोलेगा लेट्स डू इट, करेगा दो पे ही काम और तीन के लिए फिर उसके पास एक्सक्यूज होगा। आपको ऑफिस में भी ऐसे लोग मिल जाएंगे। वहीं जुपिटर अगर इसके अंदर आ गए तो जुपिटर के साथ क्या है कि जुपिटर नॉलेज की बात करते हैं, all of a sudden power authority की बात नहीं करते हैं, इसलिए थोड़ी एंग्जाइटी रहती है, क्योंकि जुपिटर का रहता है कि नॉलेज गेन करो, मोक्षा की तरफ चलो। इनका क्या है, let me give everything and then I will detach, ताकि दोबारा फिर लेने की जरूरत ना पड़े। केतु का वो व्यवहार होता है। तो जब यहां आएंगे जुपिटर तो एक तो फिजिकल बॉडी पेन देते हैं, एंग्जाइटी देते हैं, वो चीज है, स्टमक से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। लेकिन पॉलिटिकल माने पॉलिटिक्स में अगर मैं बात करूं तो उसमें इनको गेन होता है, क्योंकि पॉलिटिक्स में आप चले जाइए, जो मंत्री, क्योंकि जुपिटर तो मंत्री है, तो मंत्री, चूंकि ये पूरा आप देखो magha nakshatra की मैं बात कर रहा हूं, मैं राजा से फेवर की बात कर रहा हूं, तो वहां पे जुपिटर को गवर्नमेंट से फेवर मिलता है और वहां पे गवर्नमेंट रिलेटेड काम करते हैं तो इनको फायदा होता है, उसमें कनेक्शंस बहुत होते हैं जुपिटर जिनका magha nakshatra में है। अगर यही वीनस आ गए तो क्या होगा, आपका जो डिजायर, एक तो पहले तो ये शॉर्ट टेम्पर्ड होंगे वीनस केतु। अच्छा, वीनस केतु मैं हमेशा कहता हूं कि भाई ये तो आध्यात्म की तरफ ले जाने वाला योग है, और वीनस जो है उनके पास नॉलेज बहुत है अकल्ट का, तो ब्लैक मैजिक वगैरह भी, ब्लैक मैजिक नहीं बोलूंगा, रादर तंत्रा की तरफ अगर अगर कोई एक और मैलेफिक इन्फ्लुएंस आ जाए तो तंत्रा की तरफ ये व्यक्ति जा सकता है। वीनस है, सरकार है, पैसा है, तो ब्लैक मनी आप यहां से देख सकते हैं अगर किसी के चार्ट में है तो person will be really fond of taking like earning black money. तो वो वीनस के अगर एफ्लिक्शन है तो वो एक प्रॉब्लम है। फ्रेंड सर्कल जो है कमोवेश बहुत अच्छा नहीं होगा अगर वीनस वहां पे है तो। रैट की मैंने बात करी तो सेक्सुअल डिजायर यहाँ पे एक्सट्रीम पे चला जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। वही अगर सैटर्न आ गए तो सैटर्न के साथ प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे ये अब गवर्नमेंट से फायदा वर्सेस सैटर्न, तो डेट बढ़ा देंगे, एनिमिटी बढ़ा देंगे, पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको दे देंगे, जॉइंट से रिलेटेड प्रॉब्लम दे देंगे, बुरे संगत में आप चले जाएंगे। ऐसे लोगों के जो रोड साइड बैठ करके कुछ ना कुछ गलत सोचते रहते हैं, गलत करते रहते हैं, वैसे लोगों के संगत में आप जा सकते हैं। राहु आ गए जिनके पास सबसे ज्यादा डिजायर है, क्या चाहिए यार, मेरे पास तो इतना ही शरीर है ना ऊपर का, जरा फोकस करो मेरे ऊपर, रिकॉग्निशन मिलना चाहिए।
और मैं तो आर्टिकुलेटिव हूँ, टेंशन लेने की जरूरत है, मैं मैनिपुलेटिव हूँ, मैं करूंगा, आई विल मेक श्योर कि किसी भी कॉस्ट पे मेरे को सक्सेस मिले। राहु इन माघा ये नेचर हो जाएगा, मुझे Fame सक्सेस मुझे मिलना चाहिए, उसके लिए जो बन पड़ेगा मैं करूंगा। ऐसे लोग बहुत क्रिएटिव भी होते हैं, always not negative until unless कि वो मैलेफिक इन्फ्लुएंस हो, क्योंकि नाम पाने के लिए वो क्रिएटिव होंगे, नए नए आइडियाज लेकर के आएंगे। इवन गवर्नमेंट में आप देखेंगे जो बहुत सारे सरकारी पद पे लोग बैठे हैं, जो सरकार को बताते हैं क्या करना चाहिए प्रधानमंत्री को या बाकी जो मंत्रालय है, बहुत क्रिएटिव इनोवेटिव लोग रहते हैं, नए नए आइडियाज लेकर के आते हैं। तो ये वो लोग हैं जो राहु प्रभावित माघा में है, क्योंकि इनको अपने इनोवेशन, अपनी क्रिएटिविटी से इनके अपने ऊपर फोकस चाहिए। थोड़ा मैलेफिक इन्फ्लुएंस आ जाए तो ब्लैक मनी से लेकर के और illicit relationship and all that, Rahu can take you to the next level. Ketu, अब अगर केतु हो तो सबसे पहली चीज व्यक्ति अपने पूर्वजों का बहुत सम्मान करता है, स्पिरिचुअल होता है। स्लोली धीरे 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 बयालीस अड़तालीस ये दो एज है, आते आते यहां तक स्पिरिचुअल तो हो ही जाता है, फैमिली से वो डिटैच हो जाता है, कम्युनिकेशन उसका कम हो जाता है, सोशल सर्कल में वो कम्युनिकेट करना कम कर देता है, बातें करना कम कर देता है, योगा मेडिटेशन ज्यादा करने लगेगा। अब इसका मतलब क्या है कि वो योगा टीचर हो सकता है, मेडिटेशन सेंटर ओपन कर सकता है, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में लीड कर सकता है, लोगों को बता सकता है क्या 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 करना है और क्या नहीं करना है। सिंपल होते हैं ये लोग, मिनिमलिस्टिक लाइफस्टाइल होता है, क्योंकि इनको धीरे धीरे सब कुछ छोड़ करके at the end of the day मोक्ष की तलाश जो है वो शुरू करनी होती है। तो देते तो सब कुछ है, लेकिन धीरे धीरे वही होता है, जब 42 48 दो बार हिट करता है, ये दोनों जब एज आता है तो व्यक्ति जो है सब छोड़ छाड़ के जो है वैराग्य के लिए प्लान करता है, पहाड़ों पे चला जाएगा, अकेले रहने लगेगा, दुनिया से कट जाएगा। हो सकता है लोग आते जाते मिलते हों, बट वो एकांत प्रिय हो जाएगा। तो कमोवेश ये अलग अलग प्लैनेट्स की बात हो गई। और इसको फिर मैं जैसा बार बार कहता हूं, magha nakshatra को देखिए किस भाव में पड़ा है, कौन सा प्लैनेट वहां पे ब्लेंड कीजिए, तब रिजल्ट निकालिए, आपको बहुत मजा आएगा। इसको आप डी नाइन डी टेन में भी देखें, एनालाइज करें, नेक्स्ट लेवल पे लेकर के जाएं। उतना लंबा वीडियो नहीं बनाया जा सकता, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएं, अलग अलग वर्गाज में देखें। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए विदा लेता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।